साथ सितंबर से गनेश चतूर्थी का उत्सो प्रारम हो राय जो हिंदु धर्म में विशेष महत्पु रखता है भगवान गनेश का ये परवन के जन्मोट्सों के रुप में मना जाता है जहां उन्हें विग्न हर्ता माना जाता है हर साल भादरपद मा की चतूर्थी तीथी को मनाय जाने वाला ये उत्सो दस तिनों तक चलता है इस दिन भक्त विदीपूर्वक गनेश ची की मूर्थी के स्ठापना करते हैं और पूजा आर्चना करते हैं माननेता है कि इससे सभी कार्य सफल होते हैं साल भादरपत शुकल पक्ष की चतूर्थी तिती 6 सितंबर को 2 पहर 3 बचकर 1 बजे से शुरू होकर 7 सितंबर की शाम 5.37 तक चलेगी उद्यातिती के अनुसार गणिस चतूर्थी का वरत और प्रतीमा स्थापना 7 सितंबर को होगी नोतिश्य गणना के अनुसार इस दिन पूजा का शुब मुहुर्त सुबा 11 बचकर 15 बजे सिल्ले कर 2 पहर 1.43 बजे तक रहेगा इस दोरान भक्त जन अपनी मनो कामनाओं के लिए गणपती की पूजा करेंगे गणिस चतूर्थी का 110 दिनों तक चलता है और अनंत चतूर्थी के दिन प्रतीमा विसर्जन के साथ समाप्त होता है इस वार 17 सितंबर को गणिस विसर्जन होगा जब भक्त पूरे उत्सा के साथ गणपती को विदा करेंगे और अगली साल फिर से आने की कामना करेंगे गणिस चतूर्थी के दिन मीठे व्यंचन जैसे साबुदाने की खीर और फलाहार करें इस दिन सेंधा नमक का उप्योग करें और तामसिन भूजन मंदिरा या किसी नशे से दूर रहें व्रत खोलने के लिए सिंगारी के आटी से बने हलवी का सीवन उचित माना गया है